Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैथ्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का पार्ट वन यानी कि अलजेब्रा सब्जेक्ट का जो चैप्टर नंबर थ्री की हमने शुरुआत की थी, जिसका नाम है Arithmetic Progression. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर लेकर आ गए आपके सामने, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है, इसके पहले हमने सीखा था कि कैसे कोई भी पर्टिकुलर Arithmetic Progression का या फिर सीक्वेंस का हम nth term को कैसे निकाल सकते हैं। ये हमने एक फॉर्मूले के हेल्प से देखा था, T N is equal to A plus N minus one multiply by D, ये हमने एक फॉर्मूला देखा था। तो आज दोस्तों वही पर्टिकुलर फॉर्मूला जो हमने पढ़ा था एंड जो प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग को पढ़ना है प्रैक्टिस सेट नंबर हमारा थ्री पॉइंट टू। तो प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री पॉइंट टू है जो इसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चन दिए हुए हैं, टोटल टेन क्वेश्चन दिए हुए। तो आपको मैं कुछ लिमिटेड सिलेक्टेड क्वेश्चन से कराने वाला हूं जो कि आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, एंड साथ ही में जो आप लोग जो है मैं आपको सिखा दूंगा, क्योंकि वो एक पर्टिकुलर टाइप्स के हैं, क्योंकि एक टाइप पे सिखा दिया तो रिमेनिंग एग्जांपल्स आप लोग कर पाओगे, इतनी गारंटी है मेरी। तो जरूर से आपने देखना, ठीक है। वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन आप ध्यान से देखो, ताकि मैं आप लोगों को फटाफट जितना जल्दी हो सके उतना फटाफट ये पर्टिकुलर एग्जांपल्स को कराऊं, एंड जो रिमेनिंग एग्जांपल्स है वो आप लोगों को होमवर्क दे दूंगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। ओके, तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। तो क्वेश्चन नंबर वन किस प्रकार है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं। सबसे पहले जो कि दिया हुआ है, आप देख पाओगे अपने टेक्स्ट बुक अपने साथ में रखो, पेज नंबर सिक्सटी सिक्स पे, ठीक है। प्रैक्टिस सेट थ्री पॉइंट टू का पहला एग्जांपल है, write the correct number in the given boxes which are the following in the AP, यानी कि कुछ बॉक्सेस आपको बना के दिए हुए, टोटल चार क्वेश्चन दिए हैं। क्वेश्चन नंबर वन में जो मेन हेडिंग है हमारा, क्वेश्चन नंबर वन में टोटल चार क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर वन का मैं पहला एग्जांपल आपको कराने जा रहा हूं, जो कि है दिया हुआ है यहाँ पे one comma eight comma fifteen comma twenty two comma dash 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 दिया हुआ है। ये Arithmetic Progression में बोल के रखा है और हमें जो बॉक्सेस है उसको फिलअप करना है। तो मैं आपको डायरेक्टली इसको सॉल्व कराता हूं, आप लोग क्या करिएगा, जो भी पर्टिकुलर वैकेंट स्पेसेस है अपने बॉक्सेस में आप फिलअप कर लीजिएगा। तो सबसे पहले इसको सॉल्व कैसे करना है, हमें क्या करना है, हम लोग को पता है कि इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास दो मेथड होते हैं। दो मेथड में सबसे पहले आपको यही करना है, दोनों मेथड में से सिंपली नॉर्मली आप देखोगे तो सबसे पहला टर्म क्या होता है, टी वन होता है, तो टी वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। टी टू कितना है दोस्तों, एट है, लिख दिया एट। टी थ्री कितना है हमारे पास, फिफ्टीन दिया हुआ है, एंड टी फोर जो है आपके पास वो दिया हुआ है ट्वेंटी टू, ये हमने लिख दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना होता है, हमें निकालना होता है कॉमन डिफरेंस के लिए हमें T two minus T one करना होता है। तो हम क्या करेंगे, T two minus T one करेंगे, उसके बाद T three minus T two कर देंगे, यही आपको बोला है बॉक्सेस में, ठीक है, यही दो चीज पूछा है। तो T two minus T one कितना हो जाएगा, eight minus one, that will be equal to seven आ गया, and T three minus T two कितना हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस एट हो जाएगा, that will be equal to seven. तो दोनों सेवन आ गया, ये बॉक्सेस में आप फिलअप कर लेना, करेक्ट है, बहुत सिंपल है। एंड लास्ट में पूछा है therefore D is equal to box दिया हुआ है, तो डी कितना आ जाएगा, we know that कि जो भी हमारा कॉमन डिफरेंस आता है, मतलब दोनों को माइनस किया तो इधर भी सेवन आ रहा है, इधर भी सेवन आ रहा है, यानी डी मेरा कितना हो जाएगा सेवन, ठीक है। ये भी फाइनल बॉक्सेस में जो है D is equal to seven आ गया, आप लोग इसको फिलअप कर लेना, जो कि बहुत ईजी है। इसका और भी टोटल ऐसे तीन एग्जाम्पल और दिए हुए हैं, ठीक है ना। ये पहला क्वेश्चन नंबर वन का पहला कराया, वैसे ही बॉक्सेस वाले सेकंड थर्ड फोर्थ दिए हुए आप लोगों को मैं होमवर्क दे रहा हूँ, क्योंकि बहुत सिंपल है, इसको और करा के मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, ठीक है ना। आके बा, बाकी जो आप दो है कि अदर क्वेश्चंस तो जाके प्रैक्टिस नहीं करोगे, प्रैक्टिस सेट के ही क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए होते हैं, इसके लिए मैं यहाँ पे सिलेक्टेड क्वेश्चन ही कराता हूँ। आपको पता होगा कि हर बार मैं कुछ एक सिलेक्टेड क्वेश्चन कराता हूँ सो that आप बचे हुए एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस कर सके। ओके, तो क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने करा दिया। क्वेश्चन नंबर वन का remaining second third and fourth example मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूँ। ऐसे ही टाइप के क्वेश्चन है जिसमें बॉक्सेस में फिलअप करना है, बहुत सिंपल है, ईजिली आप कर पाओगे, इतनी मुझे पूरी गारंटी है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट एंड थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का एग्जांपल है, तो जरूर से इसको ध्यान से देखना। ओके, तो क्या बोला है क्वेश्चन में, आप देख पाओगे अपने पेज नंबर 66 पे, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। तो क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार है, यहाँ पे मैं आपको पहले रफ कर देता हूँ बोर्ड को ताकि आपको मैं क्वेश्चन नंबर थ्री का हेडिंग डाल पाऊँ, ठीक है ना, क्या दिया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू का हेडिंग डाल पाऊँ, इसको रफ कर लेते हैं फास्टली। ओके, ठीक है, क्या दिया हुआ है question number two, let's write it down. Question number two हमारा हेडिंग है मेन, क्या बोला है, decide whether the following sequence is in AP. मतलब आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक Arithmetic Progression दिया हुआ है और आपको बोला है कि सबसे पहले डिसाइड करो कि Arithmetic Progression में है भी या नहीं, ये चेक करो, हम लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। और क्या बोला है कि also find the twenty term, यानी कि बीसवां टर्म कितना आएगा वो हम लोग को निकालने बोला है। तो सबसे पहले Arithmetic Progression का जो सीक्वेंस दिया हुआ है इसको हम लोग लिख लेते हैं। क्या दिया हुआ है, सबसे पहले माइनस ट्वेल्व है, उसके बाद माइनस फाइव दिया हुआ है, उसके बाद टू दिया हुआ है, फिर नाइन दिया हुआ है, उसके बाद सिक्सटीन, ट्वेंटी थ्री, काफी बड़ा यहाँ पे सीक्वेंस दिया हुआ है हमें, देख पा रहे हो आप लोग, थर्टी एंड कॉमा देते हुए डैश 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 दिया है और हमें पूछा है निकालने के लिए कि चेक करो कि Arithmetic Progression में है कि नहीं, वो तो चेक कर लेंगे। एंड दूसरा चीज पूछा है कि अगर है तो टी ट्वेंटी का वैल्यू निकालो, यानी कि बीसवां टर्म जो है वो कितना आएगा वो हम लोग को वैल्यू निकालने बोला है। बहुत सिंपल है, इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों। अगर इसको सॉल्व करना है सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको चेक करेंगे कि ये Arithmetic Progression में है कि नहीं। तो Arithmetic Progression है कि नहीं वो चेक कैसे करते हैं दोस्तों, आपको पता होगा कि अगर हम लोग सबसे पहले स्टेप तो वही होता है हम लोग का टी वन टी टू के फॉर्म में इसको लिख दो, ठीक है। क्या होता है टी वन टी टू के फॉर्म में, okay, T one is equal to कितना है, माइनस ट्वेल्व लिख दिया। टी टू कितना है आप देखो, टी टू कितना है माइनस फाइव लिख दिया। टी थ्री कितना है टू, टी फोर कितना है नाइन, टी फाइव कितना है sixteen, T six is twenty three and last में एक और दिया हुआ है टी सेवन जो दिया हुआ है थर्टी दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या करो, कोई भी दो से तीन लोग का कॉमन डिफरेंस निकालने की कोशिश करो। मैं निकालूंगा T two minus T one का, उसके बाद मैं निकालता हूं T three minus T two का, उसके बाद मैं निकालता हूं T four minus T three का। ये तीन भी निकाल लिया बस हो गया, आप सबकी निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दो या तीन लोग का भी आ जाता है ना, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कोई भी दो लगातार जो सीक्वेंस होते हैं उसका कॉमन डिफरेंस अगर सेम आ गया तो वही होता है कॉमन डिफरेंस, और सेम आने के बाद हम लोग बोल सकते हैं कि यस वो Arithmetic Progression में है। तो हम लोग चेक कर लेते हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो T two minus T one कितना है, T two is minus five, minus five minus of T two minus T one कितना है, minus twelve, minus five of minus twelve, तो कितना आ जाएगा आप चेक कर लेते हैं इसको, ठीक है। चेक करो दोस्तों कितना आ रहा है, एक मिनट, ठीक है, आप ध्यान से देखते रहो, चेक करते रहो आप, ठीक है। मेरा पेज पलट गया था, ओके हाँ। तो यहाँ पे आप चेक करोगे तो माइनस फाइव प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, माइनस फाइव प्लस ट्वेल्व कितना होता है दोस्तों, that will be equal to seven. तो ये हमारा सेवन आ गया, क्लियर है। अब यहाँ पे आप चेक करोगे T three minus T two, T three कितना है, two minus of minus five, तो टू माइनस माइनस फाइव कितना होता है, ये भी सेवन आ गया, करेक्ट है। एंड लास्ट में T four minus T two यानी कि नाइन माइनस टू, ये भी सेवन हो गया। तो तीनों के तीनों कॉमन डिफरेंस सेवन आ रहे हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं yes it is in AP. तो हम लोग क्लियरली यहाँ पे बोल सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखाऊं कि yes therefore it is in AP, arithmetic progression में है। और इसका कॉमन डिफरेंस कितना आ रहा है, डी जो आ रहा है कॉमन डिफरेंस वो सेवन आ गया, ठीक है, हमने यहाँ से लिख दिया, ठीक है, therefore D is equal to seven, ये मैंने लिख दिया। अब Arithmetic Progression में है, ठीक है, तो हम लोग का एक फॉर्मूला पता है, we know that कि T N is equal to A plus N minus one multiply by D. ये हमने फॉर्मूला पढ़ा है, इसको मार्कर चेंज कर लेते हैं आप लोग के लिए, ठीक है। ये हमने फॉर्मूला पढ़ा है दोस्तों, क्या पढ़ा था कि T N is equal to A plus N minus one into D. तो टी एन हमें निकालना है, मतलब एन कितना निकालना है, ट्वेंटी, ट्वेंटी टर्म निकालना है, टी ट्वेंटी निकालना है। ए कितना है हमारा, पहला टर्म कितना है, माइनस ट्वेल्व, डाल दिया माइनस ट्वेल्व, प्लस एन कितना है हमारा बीस, बीस minus one multiply by D कितना निकाला सेवन, डाल दो, वैल्यू निकल जाएगा। तो T twenty is equal to minus twelve plus twenty minus one is nineteen, ये नाइनटीन हो गया, मल्टीप्लाई बाय सेवन, नाइनटीन सेवन से कितना होता है दोस्तों वन हंड्रेड थर्टी थ्री, करेक्ट है, नाइनटीन सेवन से वन हंड्रेड थर्टी थ्री, आपका आंसर आएगा T twenty is equal to minus twelve plus one hundred thirty three, जो कि आपका आंसर दे देगा T twenty is equal to कितना हो जाएगा, वन थर्टी थ्री में से ट्वेल्व माइनस कर दो, एक सौ इक्कीस आ जाएगा, हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन। तो यही आपका फाइनल आंसर, जो कि कितना आसानी से हम लोग ने निकाल लिया। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये पर्टिकुलर क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। आपको फिर से एक बार बता देता हूं कि क्या किया हमने। सबसे पहले हमें पूछा था कि ये Arithmetic Progression है कि नहीं, चेक करो। कैसे चेक करते हैं? अगर कॉमन डिफरेंस दो से तीन टर्म का सेम आता है तो मतलब वो Arithmetic Progression है। तो हमने क्या किया, कॉमन डिफरेंस निकाला तीन लोग का, तीनों का सेवन आया, मतलब ये इसका जो कॉमन डिफरेंस है डी जिसको बोलते हैं वो सेवन है, इसका मतलब Arithmetic Progression में है। अगर वो Arithmetic Progression में होता है तो हम लोग बोल सकते हैं कि एक फॉर्मूला है हमारा T N is equal to A plus N minus one multiply by D. क्यों लेते हैं? क्योंकि हमें ट्वेंटी टर्म, बीसवां टर्म निकालना है, तो एन की जगह पे ट्वेंटी लिया, डाल दिया, ए हमारा माइनस ट्वेल्व था, डी हमें सेवन निकाला हुआ था, कैलकुलेट किया तो हमें आंसर मिल गया टी ट्वेंटी, यानी कि जो हमारा बीसवां टर्म आएगा इसके बाद, ठीक है ना, बीसवां टर्म जो आएगा दोस्तों वो कितना आ रहा है हमारा एक सौ इक्कीस आ रहा है, यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी वन आ रहा है। आप देख सकते हो कितना ईजिली हमने सॉल्व किया, दिखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट दिखता है लेकिन है बहुत, बहुत ज्यादा ईजी। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर टाइप के एग्जांपल्स आपको क्लियरली समझ में आ गए होंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हमारे एक और एग्जांपल, यानी कि तीसरा एग्जांपल की तरफ, थर्ड एग्जांपल, जो कि हमें क्वेश्चन इस प्रकार दिया हुआ है। लेकिन मैं इसको पहले आपको बताऊं कि पहले हम लोग क्या करते हैं, बोर्ड को रफ कर लेते हैं सो that मैं हेडिंग डाल पाऊं आप लोग के लिए। इसको फटाफट से रफ करता हूं, फिर आपको थर्ड एग्जाम्पल भी कराता हूं, जो कि अगेन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड बहुत ज्यादा ईजी है। और ऐसे ही टाइप के जो मैं आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ ना दोस्तों, इसमें से हंड्रेड एंड वन परसेंट चांसेस है कि इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर से पूछेगा, तो ध्यान से देखिएगा, ये सब चीज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ओके, तो सबसे पहली बात यहां पे मैं आपको बता दूं क्या बोला है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है ना, हेडिंग डाल दिया मैंने, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया है, क्वेश्चन इस प्रकार है दोस्तों, that is given arithmetic progression 12, 16, 20 and 24, चार यहाँ पे सीक्वेंस दिए हुए हैं। हमें पूछा है कि ये Arithmetic Progression में गिवन है, मतलब क्लियरली पता है कि ये Arithmetic Progression में आएगा, क्लियरली कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें पूछा है find the twenty fourth term of this progression, चौबीसवां टर्म कितना आएगा। बहुत सिंपल एग्जाम्पल है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग सीक्वेंस लिख देते हैं जो कि है बारह सोलह, बारह सोलह के बाद कितना है, बारह सोलह बीस एंड चौबीस, ठीक है ना। ये आपको दिख रहा है यहाँ पे बारह सोलह बीस चौबीस, कॉमा देके डॉट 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 है। हमें निकालना क्या है, टी ऑफ 24 में, यानी कि चौबीसवां टर्म जो है वो कितना आएगा ये कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल है। कैसे कैलकुलेट करते हैं दोस्तों, आपको पता है एक चीज कि हम लोग सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पे दैट इज टी वन जो है हमारा ट्वेल्व है, टी टू जो है वो सिक्सटीन है, टी थ्री जो है वो ट्वेंटी है, टी फोर जो है वो ट्वेंटी फोर है। Arithmetic Progression में है, ऑलरेडी बोला हुआ है, गिवन बोला है ना, तो गिवन इज Arithmetic Progression, लेकिन उसके पहले हमें कॉमन डिफरेंस निकालना होता है। तो D T two minus T one से हम लोग कॉमन डिफरेंस निकाल लेंगे, that is sixteen minus twelve, कितना आ गया, फोर आ गया, मतलब डी मेरा आ गया कॉमन डिफरेंस फोर आ गया, करेक्ट है। ए मुझे पता है, ए कितना है दोस्तों, ए मेरा पहला ही टर्म होता है, ए मेरा पता है ट्वेल्व है, तो ए मिल गया, टी मिल गया, डी मिल गया। अब मुझे एक फॉर्मूला पता है कि अगर मुझे टी चौबीसवां निकालना है तो एक फॉर्मूला पता है, that is T N is equal to A plus N minus one D, ठीक है। ये फॉर्मूला अभी अभी हमने देखा था दोस्तों, ये फॉर्मूला हमने पता है, अभी अभी देखा, इसमें वैल्यू डाल दो, टी कितना निकालना है हम लोग को, एन चौबीसवां निकालना है, यानी कि टी ऑफ ट्वेंटी फोर, एन के जगह पे ट्वेंटी फोर ले लो, ए हमें पता है ट्वेल्व है, प्लस एन कितना है चौबीस minus one multiply by D अभी निकाला, दैट इज फोर, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लो। अब इसका आंसर आप निकाल सकते हो। तो टी ट्वेंटी फोर कितना आ जाएगा दोस्तों, ट्वेल्व है यहाँ पे, तो twelve plus twenty four minus one is twenty three, twenty three multiply by four, clear है, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय फोर है तो ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर हो गया। तो ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर कितना हो जाएगा दोस्तों, that is that will be equal to, ये ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व प्लस फोर से ट्वेल्व, वन कैरी फोर टू जाइड और ये ninety two, twelve plus ninety two, ठीक है, ट्वेल्व प्लस नाइन्टी टू जो कि आपका आंसर आ जाएगा फोर, ठीक है, sorry two two plus two one, two plus two four और nine plus one ten, that is एक सौ चार आ गया, ठीक है। तो नाइन्टी टू प्लस ट्वेल्व करेंगे तो एक सौ चार आएगा, तो टी ट्वेंटी फोर आपका आंसर आ रहा है एक सौ चार। कितना इजीली हम लोग ने निकाल लिया इसको, आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि अगर नाइन्टी टू में हम लोग ने ट्वेल्व प्लस किया वन जीरो फोर आ गया। और कितना सिंपल तरीके से, बस आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, जब भी कुछ टर्म निकालने पूछता है, बीसवां निकालो, चौबीसवां निकालो, सौवां निकालो, हजारवां निकालो, ऐसे टर्म जब भी निकालने पूछेगा तो यही फॉर्मूला यूज होता है, T N is equal to A A plus N minus one into D. और ये फॉर्मूला यूज करके हमने कितना आसानी से इसको सॉल्व कर लिया, जैसे कि आप देख पा रहे हो। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं हमारा तीसरा एग्जांपल भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आगे का एग्जांपल। तो आपको मैं बता दूं कि क्वेश्चन नंबर थ्री तक हम लोग पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर अगेन आपको उन्नीसवां टर्म निकालना है, जो कि सेम ऐसे ही है, खाली चौबीस की जगह पे उन्नीस लिखो, आप निकाल पाओगे। चौथा क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क जरूर से कर लेना। पांचवा क्वेश्चन भी आप देखोगे तो फाइंड द ट्वेंटी सेवेंथ टर्म, मतलब सत्ताईसवां टर्म, ट्वेंटी सेवेंथ टर्म आपको निकालना है, जो कि अगेन इसी टाइप का है, बस ट्वेंटी फोर की जगह पे ट्वेंटी सेवन लिखोगे आप लोग निकाल पाओगे, इतनी गारंटी है। अब मैं आप लोग को छठा क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन क्यों दोस्तों थोड़ा सा एक अलग टाइप का क्वेश्चन है। तो सिक्स क्वेश्चन और आज के लिए आखिरी क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूं, सिक्स्थ एग्जांपल, जो कि है find how many three digit numbers are divisible by five. तो फाइव से कितने थ्री डिजिबल नंबर्स जो है वो डिवाइड हो सकते हैं, ये आप लोगों को मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखाऊंगा, जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है। जरूर से हम लोग इसकी कोशिश करते हैं सॉल्व करने की, ठीक है, ओके।
तो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, सबसे पहले आप टेक्स्ट बुक में आपने देख पा रहे होगे अपना क्वेश्चन को। मैं क्वेश्चन भी अगेन आपको रीड करके बताऊंगा, जो कि अगेन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो आप देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं बोर्ड को रफ कर दूं आप लोग के लिए, ठीक है, ताकि मैं आगे का एग्जाम्पल्स करा सकूं। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर हेडिंग डाल लेंगे अभी, ठीक है, आप ध्यान से देखते जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन चल रहा है हमारा, ठीक है। और इस प्रकार के जो क्वेश्चन है, और ये जो फोर्थ क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ ये अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट है, और ऐसे क्वेश्चन में से एक टाइप के क्वेश्चन, मतलब जरूरी नहीं है कि यही आ जाए, लेकिन मैं इतनी गारंटी दूंगा कि ऐसे टाइप के थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आपको पूछ सकते हैं। तो क्या दिया है क्वेश्चन, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे मैं लिख के दिखाऊंगा, दैट इज क्वेश्चन नंबर फोर का हेडिंग यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। क्वेश्चन इस प्रकार दिया हुआ है, जैसे मैं एक और सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर नहीं है, क्वेश्चन नंबर फोर फाइव सिक्स तो मैंने आपको होमवर्क दे दिया, फोर फाइव आपको होमवर्क दे दिया, ये सिक्स एग्जाम्पल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, पेज नंबर सिक्सटी सिक्स में आप देखोगे प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री पॉइंट टू में छठा एग्जाम्पल। क्या क्वेश्चन है, find how many three digit numbers natural numbers are divisible by five, ठीक है, तो हमें ये निकालना है। तो कितने थ्री डिजिट नंबर हो सकते हैं, तो सबसे पहली बात, आप सीक्वेंस जब बनाओगे तो आपको सोचना पड़ेगा कि थ्री डिजिट नंबर कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। लास्ट में आप देखोगे तो मैक्सिमम थ्री डिजिट नंबर हो सकते हैं नाइन नाइन नाइन, क्लियर है, नौ सौ निन्यानवे, क्योंकि इसके बाद अगर जाएगा तो वो वन थाउजेंड हो जाएगा, तो ये चार डिजिट नंबर हो गया, क्लियर है। तो आपको पता चल गया कि लास्ट जो है आपका, जो आपका आखिरी आएगा वो नौ सौ निन्यानवे आएगा, और ये कितना होना चाहिए, थ्री डिजिट नंबर, जो कि फाइव से डिवाइड होना चाहिए। तो फाइव से डिवाइड जो होगा लास्ट का थ्री डिजिट नंबर, तो वो क्या हो सकता है दोस्तों, नाइन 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 तो हो नहीं सकता है, तो वो हो सकता है नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव हो सकता है, क्योंकि ये फाइव से डिवाइड होता है क्या, चेक कर लो दोस्तों, पहले आपको ये सब चेक करना पड़ेगा। फाइव वन फाइव हो गया, फोर्टी नाइन बचा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव हो गया, फिर अगेन फोर बचा फोर्टी फाइव हो गया, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, मतलब ये फाइव से डिवाइड हो रहा है। तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव जो मेरा रहेगा आखिरी थ्री डिजिट नंबर है जो कि मैं फाइव से डिवाइड कर सकता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि उसके बाद सीधा वन थाउजेंड हो जाएगा तो वन थाउजेंड को मैं नहीं कर पाऊंगा, क्लियर है। तो मुझे एक चीज पता चल गया कि मेरा आखिरी जो नंबर है वो मेरा नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव है, लेकिन सबसे पहला जो नंबर रहेगा यहाँ पे क्या बोला है, how many three digit numbers natural numbers are divisible by five. तो थ्री डिजिट नंबर स्टार्ट कहां से होता है, हंड्रेड से। तो यहां पे मैं बोलूंगा कि ए कितना रहेगा मेरा हंड्रेड, और ये भी फाइव से डिवाइड होता है, करेक्ट है, थ्री डिजिट नंबर है, ए मेरा हंड्रेड हो गया, ठीक है। और मेरा आखिरी नंबर जो रहेगा, यानी कि जो मेरा लास्ट जो नंबर है दोस्तों वो कितना है दोस्तों यहाँ पे, दैट इज लास्ट नंबर मतलब टी ऑफ हंड्रेड, ठीक है ना, हंड्रेड नहीं सॉरी टी ऑफ एन, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे टी ऑफ एन जो रहेगा वो मेरा कितना रहेगा, क्लियरली यहाँ पे पता चल गया कि यहाँ पे हम लोग ने निकाला दैट इज नाइन हंड्रेड नाइनटी फाइव, वही मेरा आखिरी नंबर है ना नाइन हंड्रेड नाइनटी फाइव, क्लियर है। अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, पहला नंबर मुझे पता है, आखिरी नंबर मुझे पता है। अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं टी एन निकालू, टी वन मेरा कितना होगा, हंड्रेड होगा, ठीक है, टी टू कितना होगा मेरा दोस्तों, T two again plus five कर दो यानी कि एक सौ पांच होगा, टी थ्री कितना होगा एक सौ दस होगा, ऐसे करते करते हम लोग जाएंगे, करेक्ट, ऐसे ऐसे करते करते जाएंगे, ठीक है। बट मुझे क्या निकालना है, कितने नंबर हो सकते हैं थ्री डिजिट के नेचुरल नंबर जो कि इसके बीच में आएंगे। तो हमें एक चीज पता है, एक फॉर्मूला पता है, क्या पता है कि टी एन और एक और चीज है यहाँ पे, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि हर एक के बीच में पांच पांच का गैप आएगा ना, क्योंकि फाइव से डिवाइड हो रहा है, डिविजुअल बाय फाइव है, इसका मतलब हर एक के बीच में पांच पांच का गैप है। तो आप निकाल लो T two minus T one करके, जो कि आ रहा है एक सौ पांच माइनस हंड्रेड, जो कि आ रहा है पांच, यानी कि डी जो है आपका वो कितना है, फाइव है। यहाँ से हम लोग को क्लियर हो गया। एक फॉर्मूला मुझे पता है, क्या पता है दोस्तों फॉर्मूला, यहाँ पे आप देखोगे that is T N, ठीक है ना, टी एन जो है is equal to A plus N minus one multiply by D है, ये मुझे पता है। टी एन मुझे पता है नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव, सबसे आखिरी वाला नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव है, क्लियर है। अब ए मेरा कितना है दोस्तों, सबसे ए मेरा जो है वो है हंड्रेड, ठीक है, ए मेरा कितना है हंड्रेड है, plus N minus one, N कितना है मुझे पता नहीं है, तो एन मुझे निकालना है minus one multiply by D मेरा कितना है फाइव, ठीक है, डाल लिया वैल्यू, निकालते हैं इसको, फाइव हो गया। अब सॉल्व कर लेते हैं इसको, देखो दोस्तों, तो ये नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव इधर ही रहेगा, is equal to hundred plus five N minus five, multiply कर दिया अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज कर सकते हैं कि ये five minus nine nine ninety five इधर ही है, ठीक है, नाइन नाइन्टी फाइव इधर ही है, ये माइनस हंड्रेड इधर आ जाएगा और ये माइनस फाइव इधर आ गया तो प्लस फाइव हो गया, करेक्ट है। इज इक्वल टू अकेला वहां पे क्या बच गया, फाइव एन बच गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या बचेगा देखो, नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव में से सौ माइनस करो, एट हंड्रेड एटी फाइव बचेगा, एट हंड्रेड एटी फाइव में प्लस फाइव करेंगे यानी कि कितना हो जाएगा, एट हंड्रेड एंड नाइन्टी आ जाएगा, is equal to five N. अब इसको आगे और सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे देखो आप, तो एन जो रहेगा therefore N will be equal to eight hundred and ninety divide by five, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, एन कितना आएगा, फाइव वन जा फाइव, थ्री बचा थर्टी नाइन हो गया, फाइव एट जा फोर्टी, ठीक है, फाइव एट जा फोर्टी हो गया, करेक्ट है, ठीक है ना, एंड लास्ट में जीरो, ठीक है, दैट इज आपका आंसर आ रहा है यहाँ पे वन हंड्रेड एंड एटी, क्लियर है, आ रहा है आपका आंसर, आपको समझ में आ रहा है दोस्तों। 995 में से 100 माइनस किया, 895 बचा, 895, ठीक है, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है, आप चेक कर लेते हैं। नौ सौ नाइन्टी फाइव, नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव में से हंड्रेड माइनस करोगे तो एट नाइन्टी फाइव बचेगा, और एट नाइन्टी फाइव में से पांच अगर प्लस करते हैं तो एट नाइन्टी फाइव प्लस फाइव कितना हो जाएगा, नौ सौ हो जाएगा, यानी कि ये कितना आ जाएगा, नाइन हंड्रेड आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये आपका हो गया नाइन हंड्रेड, और यहाँ पे आपको एक चेक चेंज कर लो, यहाँ पे नाइन हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है, n is equal to nine hundred. और अब आप चेक कर लोगे यहाँ पे आंसर कितना आ रहा है, फाइव वन जा फाइव हो गया, ठीक है, एंड यहाँ पे फोर बचा फोर्टी, फाइव जा फोर्टी, एन इज जीरो, तो nine N is equal to एक सौ अस्सी आ रहा है। यहाँ पे मतलब हमारा जो आंसर आ रहा है वो करेक्ट आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। यहाँ पे बहुत ही क्लियर एग्जाम्पल है कि हमने क्या किया है दोस्तों। यहाँ पे आपको मैं वापस से बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि सबसे पहले हमने क्या किया दोस्तों यहाँ पे, कि हम लोग को एक चीज पता है, हम लोग को क्वेश्चन यहाँ पे बोल दिया है कि ऐसा थ्री डिजिट नंबर चूज करो जो कि थ्री डिजिट नंबर भी हो और फाइव से डिवाइड होता हो। क्वेश्चन यही बोला है ना कि how many three digit number, कितने ऐसे थ्री डिजिट नंबर होंगे जो यहाँ पे पांच से डिविजल होते होंगे, ठीक है, लेकिन तीन डिजिट होने चाहिए। तो यहाँ पे मेरे को पता है कि सबसे पहला तीन डिजिट नंबर क्या आता है, सौ। ये हम लोग को दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे टाइप के एग्जाम्पल आपको कंफ्यूज करने के लिए देते हैं और आपको दिमाग लगाने के लिए दिए जाते हैं एग्जाम में अक्सर। लेकिन आप लोग बहुत टैलेंटेड हो, आप लोग कर पाओगे, इतनी गहरी गारंटी है। लेकिन थोड़ा सा आपको चेक करना पड़ेगा यहाँ पे कि सबसे पहले सोचना पड़ेगा कि थ्री डिजिट नंबर ही होना चाहिए, तो आप फाइव टेन ट्वेंटी फिफ्टीन नहीं ले सकते। आपको पहला थ्री डिजिट नंबर होता है हंड्रेड, तो हंड्रेड फाइव से जाता है क्या? यस, मतलब हमारा पहला जो नंबर है ए जो रहेगा वो हंड्रेड हो जाएगा।
ठीक है। अब उसके बाद फाइव से डिवाइड होगा, मतलब हर पांच जो है वो बढ़ते जाएगा, यानी प्लस फाइव प्लस फाइव करते जाओ तो आपका डी जो होगा यानी कि जो कॉमन डिफरेंस होगा वो पांच आएगा सब में। लेकिन कब तक जाना है सब प्लस फाइव करते करते कब तक जाना है, जब तक आखिरी थ्री डिजिट नंबर आ जाए। तो आखिरी थ्री डिजिट नंबर क्या होता है, नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन, लेकिन वो फाइव से जाता है कि नहीं, तो आखिरी मेरा थ्री डिजिट नंबर ऐसा हो जो फाइव से डिवाइड होता हो। तो हमको पता है कि आखिरी थ्री डिजिट नंबर ऐसा है जो फाइव से डिवाइड होता है, वो है नाइन नाइनटी फाइव, हमने चेक किया, ठीक है। तो मुझे लास्ट का डिजिट पता चल गया, यानी कि टी एन मुझे पता चल गया नाइन नाइनटी फाइव, ए का वैल्यू मुझे पता है, डी मुझे पता है, तो मेरे को एक फॉर्मूला पता है ना, T N is equal to A plus N minus one into D. तो मैंने डाल दिया ए की जगह पे हंड्रेड, एन की जगह पे मैंने एन मुझे निकालना है क्योंकि कितने नंबर निकालने हैं वो मुझे निकालना है ना, तो एन मुझे निकालना है इस बार, और डी मेरा फाइव था। मैंने खाली क्या किया, टी एन की जगह पे नाइन नाइनटी फाइव डाला, ए की जगह पे हंड्रेड डाला, एन सेम रहेगा, डी की जगह पे फाइव डाला। कैलकुलेट कर लो दोस्तों, यहाँ पे कैलकुलेट करने के बाद हमको एन का वैल्यू यानी नंबर ऑफ जो नंबर्स है हमारे कितने फाइव से डिवाइड हो सकते हैं थ्री डिजिट नंबर, वो हमने निकाला जो कि एक सौ अस्सी, यानी कि हंड्रेड से लेके वन थाउजेंड यानी नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन के बीच में ऐसे टोटल एक सौ अस्सी नंबर है जो फाइव से डिवाइड हो सकते हैं और वो थ्री डिजिट नंबर होंगे। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये पर्टिकुलर सिक्स्थ एग्जांपल आपको समझ में आ गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट था एंड बहुत ही ज्यादा अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये चीज समझ में आ गया होगा। अब देखोगे next question, question number seventh भी जो है वो भी लगभग सिमिलर है, क्वेश्चन नंबर एट नाइन टेन। तो ये जो रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है दोस्तों, ये मैं आप लोग को दे रहा हूं होमवर्क, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप भी कुछ अपनी तरफ से एफर्ट डालें एंड जरूर से हम लोग का जो वीडियो आपने देखा है उसको प्रैक्टिस करके जरूर से ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल को भी सॉल्व करें, होमवर्क के तौर पर ले एंड जरूर से इसको प्रैक्टिस करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज का लेक्चर मैं यहीं पे स्टॉप करता हूं दोस्तों। एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था, खत्म होता है यहाँ पे। जरूर से जब हम लोग का अगला लेक्चर आएगा, यानी कि जब लेक्चर नंबर फाइव आपके लिए लेकर आऊंगा, अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होगा, तो बस थोड़े दिन का और इंतजार कर लीजिए ताकि हम लोग आपके लिए ऐसे ही रेगुलर वीडियोस लेकर आते रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा फ्रेंड्स, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.